सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो शिक्षा विभाग के विद्यालयों में अब स्टार कार्यक्रम होगा शुरू। स्टार कार्यक्रम के तहत स्टार आपको उपचारात्मक शिक्षण करवाना होगा बच्चों को। साथ ही कक्षा एक से आठ के लिए तीन माह की आगामी कार्य योजना बनाई गई है। अब ये जल्द ही शुरू होने जा रहा है, उसकी तारीख भी निर्धारित कर दी गई है। साथ ही इसकी फीडिंग है वो समस्त जो विद्यालय के शिक्षक है उनको शाला दर्पण पर करनी होगी। साथ ही साथ इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी अधिकारियों के है वो उत्तरदायित्व भी निर्धारित कर लिए गए हैं। पूरी बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं आपको स्टार कार्यक्रम की पूरी योजना। तो दोस्तों ये कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर की ओर से जारी वर्तमान कोविड परिस्थितियों के चलते आगामी तीन माह की शिक्षण योजना बताई गई है यहाँ पे। और यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि 30 जनवरी तक 2022 तक सभी विद्यालय, चाहे वो राजकीय है वो गैर राजकीय है, जो समस्त नगर पालिका क्षेत्र और नगर निगम के क्षेत्र है उनमें बंद कर दिया गया है और ऑनलाइन शिक्षण जारी रखने के निर्देश दिए गए हैं। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का संक्रमण बढ़ता जा रहा है। विद्यार्थियों का अध्ययन नहीं रुके, उसको निरंतर संचालित करने के लिए आओ घर में सीखें और बैक टू स्कूल कार्यक्रम भी जारी है। साथ ही अब विद्यार्थियों के अधिगम निरंतरता के उद्देश्य से सुनियोजित रूप से संचालित आओ घर में सीखें बैक टू स्कूल कार्यक्रम के परिणामों को निखारने के क्रम में विभाग द्वारा जनवरी 2022 से मार्च 2022 के लिए स्टार अर्थात सेट टू एंगेजमेंट रिजल्ट की पहल की जा रही है। यानी शिक्षा विभाग का नया कार्यक्रम शुरू होगा, वो उसका नाम है स्टार। तो इस स्टार कार्यक्रम के अंतर्गत आपको क्या-क्या कार्य करने हैं वो आपको एक-एक बता देते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि कक्षा एक से आठ के लिए उपचारात्मक शिक्षण इसके अंदर होगा, यानी रेमेडिएशन प्रोग्राम, पाठ्यक्रम पूर्ण करने की योजना और इसकी समय सीमा भी होगी। नवीन वेब ऐप के माध्यम से साप्ताहिक क्विज अभ्यास किया जाएगा। तो नवीन वेब ऐप क्या होगा उसके बारे में भी जानकारी करेंगे। पाठ्यक्रम पुनरावर्ती, जिसके अंतर्गत रिवीजन वर्कशीट ई कक्षा के माध्यम से बोर्ड कक्षाओं के लिए प्रैक्टिस टेस्ट भी इसके लिए इसमें उपलब्ध करवाए जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं बैक टू स्कूल उपचारात्मक शिक्षण यानी रिमेंडेल प्रोग्राम जो है, रिमेंडेशन प्रोग्राम, तो उसके अंतर्गत आपको नवीन सत्र 21-22 से प्रारंभ हो रहे गत वर्ष से लर्निंग गैप को दूर करने के लिए तीन से आठ कक्षा में अंग्रेजी, हिंदी, गणित और विषयों की एक क्लस्टर वर्कबुक से तीन माह की शिक्षण ब्रिज कार्यक्रम के पश्चात विद्यार्थियों के स्तर के अनुरूप उसके लर्निंग गैप को दूर करने के लिए आपको कार्य प्रारंभ करना है। इसके लिए विद्यार्थियों को उनके सीखने के स्तर के आधार पर बैक ग्रेड हेतु दक्षता आधारित लक्षित समर्थन दिया जाना है, यानी आपको कोई ग्रेड दिया जाएगा और वो आपको बच्चों को देना है सीखने के स्तर के आधार पर। उपचारात्मक शिक्षण के लिए कार्य पुस्तिकाओं, पहल, प्रयास और प्रवाह और प्रखर के भाग दो का उपयोग किया जाना है। सभी विद्यालयों में 20 जनवरी से शैक्षिक वर्ष के अंत तक उपचारात्मक कार्यक्रम संचालित रहेगा। तो इस बात का विशेष ख्याल रखें कि ये डेट है 20 जनवरी से इस कार्यक्रम को शुरू करना है, शैक्षणिक वर्ष के अंत तक उपचारात्मक संचालित कार्यक्रम रहेगा। प्रथम दो कालांश इसके लिए निर्धारित किए गए हैं। उपचारात्मक शिक्षण के लिए सभी शिक्षकों के लिए दो कालांश आपको दिए जाएँगे और साथ ही विद्यार्थियों के सीखने के स्तर के आधार पर विद्यार्थी समूह किए जाने के लिए 21 से 24 जनवरी के मध्य कार्य पुस्तिका में दिए गए अंतिम पंक्ति का मूल्यांकन किया जाना है। विद्यार्थी के सीखने आधार पर जो विद्यार्थी समूह बनेंगे वो 21 से 24 जनवरी के मध्य आपको कार्य पुस्तिका के अंत में अंतिम पंक्ति का मूल्यांकन जो दिया गया है उस मूल्यांकन के आधार पर आपको समूह बनाने हैं। कोविड परिस्थितियों के चलते जिन विद्यालयों में नियमित कक्षा कक्ष शिक्षण स्थगित है उनके लिए अंतिम पंक्ति मूल्यांकन का लिंक स्माइल मैसेज के साथ भेजा जाएगा। शिक्षक गण उक्त वर्णित अवधि में विद्यार्थियों तक इसकी पहुँच और मूल्यांकन किया जाना सुनिश्चित करेंगे और इसी मूल्यांकन के आधार पर ही विद्यार्थी समूहन होगा। विद्यार्थी के अंतिम पंक्ति मूल्यांकन के प्रदर्शन के आधार पर विद्यार्थी समूहन किया जाना है, जो कि निम्न सारणी के अनुसार होगा। तो अब अंतिम पंक्ति मूल्यांकन में आपको क्या करना है, जैसे कक्षा तीन के सभी विद्यार्थियों को पीछे की बैक ग्रेड दक्षताओं को कवर करने के लिए छात्र समूह एल एल यानी सीखने का स्तर है। छात्र समूह L L L one L two तीस प्रतिशत से, जैसे कक्षा चार और पाँच में तीस प्रतिशत से कम स्कोर करने वाले विद्यार्थी एल एल टू, तीस से उनसाठ तक स्कोर करने वाले एल एल थ्री फोर और साठ प्रतिशत से अधिक स्कोर करने वाले विद्यार्थी एट ग्रेड समूह में रखे जाएँगे। तो ये समूह बन गए तीन तरह के। तो समूह वन है L L two, L L three four और एट ग्रेड। इसी प्रकार जो छठी और सातवीं कक्षा है उसमें तीस प्रतिशत से कम स्कोर करने वाले विद्यार्थी है एल एल फोर, तीस से उनसाठ तक वाले है एल एल फाइव सिक्स और साठ प्रतिशत से अधिक स्कोर करने वाले एट ग्रेड समूह में आएँगे। इसी प्रकार आठवीं के लिए भी योजना बनाई गई है, उसमें L L five, L L six seven और एट ग्रेड रखा गया है। साथ ही विद्यार्थियों को उनके प्रदर्शन के आधार पर समूह हित करने के पश्चात समूहों को निम्नलिखित सारणी में उल्लेखित सीखने के स्तर के अनुसार कार्यपत्र को हल करने के निर्देश देवें। अब कार्यपत्रक को हल करना है, कैसे करना है और कौन सा करना है, तो कक्षा तीन का विद्यार्थी है learning level one two one two page है इक्यावन टू एक सौ छः अंग्रेजी के अंतर्गत, लर्निंग हिंदी में लर्निंग लेवल वन टू के लिए और पेज इक्यावन से एक सौ चार तक, और गणित के लिए लेवल वन टू और पेज लेवल इक्यावन से एक सौ छः। तो सभी के लिए पेज निर्धारित किए गए हैं, वो पेज के आपको जो कार्यपत्रक है वो हल करवाने हैं, कक्षा के अनुरूप ये दिए गए हैं। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको पता चल सके कौन सी क्लास में कौन सी अंग्रेजी का, हिंदी का और गणित का आपको कार्यपत्रक करवाना है। ये देखिए, कक्षा तीन, कक्षा चार, पाँच, छः, सात और आठ सभी के लिए अलग अलग यहाँ पे दिया गया है। अंतिम रेखा मूल्यांकन में साठ प्रतिशत से अधिक अंक अर्जित करने वाले विद्यार्थी है उनको एट ग्रेड समूह में रखा जाएगा। जो विद्यार्थी एट ग्रेड समूह में सीखने के स्तर पर है वे उपचारात्मक शिक्षण अवधि के दौरान कार्य पुस्तिका में स्वतंत्र रूप से कार्य पत्रकों का अभ्यास कर सकते हैं। जिन विद्यालयों में नियमित कक्षा कक्ष शिक्षण सुचारू रूप से संचालित है वहाँ शिक्षकों द्वारा कालांश एक दो में विद्यार्थियों की प्रगति का आंकलन किया जाएगा। यानी दो कालांश निर्धारित किए गए हैं, प्रथम दो कालांश उसमें आपको काम करना है। जिन विद्यालयों में कोविड परिस्थितियों के दृष्टिगत नियमित कक्षा शिक्षण फिलहाल स्थगित है वहाँ शिक्षण शिक्षक विद्यार्थी होम विजिट के दौरान साप्ताहिक शिक्षक कॉल के माध्यम से विद्यार्थियों की प्रगति का आकलन करेंगे। इस हेतु 21 जनवरी से पूर्व वीसी के माध्यम से विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों डिजिटल अध्ययन सामग्री प्रेषण व पाठ्यक्रम पूर्ण करने की योजना और टाइमलाइन। वर्तमान में राज्य के समस्त नगर निगम नगर पालिका क्षेत्र के सभी विद्यालय में कक्षा 12 से 12 तक 30 जनवरी तक बंद किए गए हैं। ऑनलाइन शिक्षण जारी रखने के निर्देश दिए गए हैं। ग्रामीण परिक्षेत्र में सभी कक्षा कक्ष संचालन सुचारू है। कोविड परिस्थिति के दृष्टिगत विद्यालय संचालन परिस्थिति के अनुरूप सभी कक्षाओं का पाठ्यक्रम है वो पूर्ण करवाया जाना सुनिश्चित करें। तो इस हेतु ऑनलाइन माध्यम से पाठ्यक्रम पूर्णता योजना, तो ऑनलाइन के माध्यम से स्टार कार्यक्रम के तहत संचालित सभी कार्यक्रमों से विद्यार्थियों के समग्र विकास को सुनिश्चित करने के लिए एवं लर्निंग गैप की क्षतिपूर्ति की दिशा में सुनियोजित कार्य योजना के अंतर्गत पूर्व की भांति विद्यार्थियों में स्टूडेंट के कक्षावार व्हाट्सएप स्माइल ग्रुप में प्रतिदिन सुबह आठ बजे अध्ययन सामग्री तथा गृह कार्य वर्कशीट साझा की जाएगी। इन वितरित वर्कशीट को विद्यार्थियों द्वारा हल करके पुनः व्हाट्सएप ग्रुप में डाला जाना है। शिक्षकों द्वारा व्हाट्सएप ग्रुप से एकत्र करके स्कूल में बनाए गए विद्यार्थी पोर्टफोलियो में आवश्यक रूप से इसको संधारित किया जाना है। जिन विद्यार्थियों के पास डिजिटल पहुंच नहीं है उनसे शिक्षक घर विजिट के समय वर्कशीट देकर आएँ और अपनी पाठ्य पुस्तक का उपयोग करके वर्कशीट को हल करने का प्रयास करने के लिए प्रेरित करें। साथ ही विद्यार्थियों को इसमें अगर समस्या आ रही है तो टीचर कॉलिंग अथवा विद्यार्थी के घर विजिट के समय उसको सुनिश्चित करें। विद्यार्थी को सप्ताह में साझा की गई सामग्री के आधार पर प्रत्येक शनिवार को वेब ऐप आधारित क्विज होगा। तो इस बात का ख्याल रखें कि प्रत्येक शनिवार को वेब ऐप आधारित क्विज प्राप्त होगा। जिन विद्यार्थियों के पास डिजिटल पहुंच नहीं है उन्हें शिक्षकों द्वारा घर पर विजिट के समय क्विज को भी प्रिंट करके विद्यार्थियों को उपलब्ध करवाया जाएगा। विद्यार्थी के द्वारा दिए गए उत्तरों को शिक्षक रिकॉर्ड करेगा। गृह कार्य एवं क्विज में शत प्रतिशत विद्यार्थियों की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। इसके बाद आती है ऑफलाइन की बारी कि ऑफलाइन माध्यम से पाठ्यक्रम पूर्ण करने की योजना क्या रहेगी।
ऑनलाइन माध्यम से कार्य योजना के साथ नियमित कक्षा शिक्षण है वो करवाया जाना है। संस्था प्रधान ऑफलाइन एवं ऑनलाइन अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के अध्यापन में एक रूपता बनाए रखना सुनिश्चित करेंगे। विषय अध्यापक द्वारा प्राप्त ऑनलाइन शिक्षण सामग्री का अध्यापन उसी दिन कक्षा कक्ष अध्यापन के दौरान करना होगा और ऑनलाइन शिक्षण सामग्री के प्रत्यय को प्रभावी और स्थायी अधिगम की आवश्यकता होने पर प्रति संबंधित प्रत्यय की शिक्षण सामग्री का अध्यापन करवाना होगा। साथ ही जो शिक्षण सामग्री ऑनलाइन प्राप्त नहीं हो रही उसका पाठ्यक्रम पूर्ण करवाने हेतु उसका अध्यापक, विषय अध्यापक द्वारा अध्यापन करवाना होगा। पाठ्यक्रम पूर्ण के लिए समय सीमा निर्धारित कर दी गई है, जैसे कि शिक्षण के निर्धारित दिवस घट जाने के कारण समस्त कक्षाओं का 30 प्रतिशत पाठ्यक्रम को कम कर आर द्वारा तथा बी द्वारा जारी किया जा चुका है। यानी समस्त कक्षाओं का 30 प्रतिशत पाठ्यक्रम कम किया जा चुका है। अनुमत सिलेबस में 60 प्रतिशत पाठ्यक्रम अर्धवार्षिक परीक्षा तक पूर्ण करवाया जा चुका है। साथ ही स्माइल 3.0 के माध्यम से विद्यार्थियों की शिक्षण सामग्री तथा अभ्यास हेतु वर्कशीट अनवरत पहुंचाई जा रही है तथा शिक्षक गणों द्वारा प्रत्येक प्रति विद्यार्थी पोर्टफोलियो का संधारण भी किया जा रहा है। इसी के साथ साथ जो बोर्ड कक्षाएँ हैं, जैसे आठ, दस और बारह के लिए 20 फरवरी 2022 तक तथा गैर बोर्ड कक्षाओं के लिए एक से सात, नौ, ग्यारह के लिए पंद्रह मार्च तक संपूर्ण पाठ्यक्रम ऑनलाइन और ऑफलाइन के माध्यम से पूर्ण करवाया जाना सुनिश्चित करें। नवीन वेब के माध्यम से साप्ताहिक क्विज। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि साप्ताहिक क्विज है वो लगातार जारी है, यानी जो कोविड 19 के संक्रमण के कारण विद्यार्थियों की अध्ययन की निरंतरता नहीं बनी तो उसको आओ घर में सीखें कार्यक्रम 2.0 स्माइल 3.0 के ज़रिए लगातार है वो अध्ययन निरंतरता बनाई रहे रहे हैं और प्रत्येक शनिवार को व्हाट्सएप के आधार पर प्रश्नोत्तरी के माध्यम से विद्यार्थियों का आकलन किया जा रहा है। स्वमूल्यांकन और उपचारात्मक शिक्षण को बढ़ावा देने के लिए 22 जनवरी 2022 से साप्ताहिक क्विज आयोजन का एक नया इंटरेक्टिव और आनंददायी अभ्यास का प्रारंभ किया जा रहा है। इस नवाचार में साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी अभ्यास व्हाट्सएप के स्थान पर एक नवीन वेब ऐप पर होगा जो विद्यार्थियों के लिए अधिक अनुकूल और रोचक होगा, यानी P W A progressive web app. विद्यार्थी इस वेब ऐप पर क्विज अभ्यास करने के पश्चात गलत हुए प्रश्नों का विश्लेषण वहाँ दिए गए लिंक पर क्लिक करके कर सकेंगे। साथ ही प्रश्न से संबंधित वीडियो लिंक पर क्लिक करके टॉपिक से संबंधित वीडियो भी देख सकेंगे। नवीन वेब ऐप पर विद्यार्थियों को साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी अभ्यास के लिए विद्यार्थियों को चरणबद्ध प्रक्रिया अपनाई जानी है। इस संबंध में 22 जनवरी 2022 से पूर्व वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विस्तृत दिशा निर्देश है वो जारी किए जाएँगे। साथ ही दोस्तों, बोर्ड कक्षाओं के लिए जो मॉडल प्रैक्टिस टेस्ट पेपर है, जैसे आठ, दस और बारह के लिए, तो प्रोग्रेसिव वेब ऐप प्लेटफॉर्म के माध्यम से 20 फरवरी 2022 के पश्चात तीन तीन मॉडल प्रैक्टिस टेस्ट उपलब्ध करवाए जाएँगे। कोविड परिस्थितियों के अनुरूप यह प्रैक्टिस परीक्षा प्रश्न पत्र ऑफलाइन और ऑनलाइन करवाए जाएँगे। शाला दर्पण पर मॉड्यूल पर अद्यतन सूचना प्रविष्टि, विद्यार्थियों तक अध्ययन सामग्री की पहुँच, उपचारात्मक शिक्षण, निर्धारित टाइमलाइन के अनुरूप पाठ्यक्रम पूर्णता एवं रिवीजन, नवीन web app web dot convention dot A I पर विद्यार्थियों की साप्ताहिक प्रश्नोत्तरी अभ्यास की सभी सूचनाएँ शाला दर्पण पर उपलब्ध मॉड्यूल में शिक्षकों द्वारा साप्ताहिक रूप से अद्यतन की जानी नितांत आवश्यक है। तो साथियों, ये थे कुछ दिशा निर्देश जो मैंने आपको बताए। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को ज़रूर दबाएँ।